हे गाइस, मैं हूं अल्बुगो और स्वागत है आप लोगों को एक और शानदार सी वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप कैसे palworld में अपने बेस को अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हो। उसकी कुछ मैं आपको टिप्स देने वाला हूं, कुछ मैंने ट्रिक्स निकाली हैं ना, कुछ कुछ ईजी ईजी चीज़ें करने की, थोड़ा सा डेकोरेशन करने की, तो वो सब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो उससे पहले तो मैं आपको अपना बेस दिखा देता हूँ। ये देख सकते हो जैसे कि तुम मेरा बेस अगर तुम ऊपर से जाके देखते हो तो कुछ ऐसा लगता है, ठीक है। यहाँ पे अपने सारे के सारे फार्म्स हैं, उधर अपने अनलिमिटेड वुड वाला एंड अनलिमिटेड स्टोन वाला फार्म है। इधर अपने कुछ वर्क बेंचेस रखी हुई हैं, बीच में अपना पाल बॉक्स, साइड में दो लुकारियो वाले स्टैचू एंड मेरा घर अलग से है, ठीक है। तो ये सब है मेरा एंड मैंने पूरा नीचे फाउंडेशन दिया हुआ है। तो मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ें बताता हूँ कि आपको कैसे अपने घर को अच्छे से बिल्ड करना चाहिए, अपने बेस को बनाना चाहिए, क्योंकि एज ए पोकेमोन गेम है तुम्हें इसमें पोकेमोन्स पकड़ने होते हैं। बट अगर तुम्हारा बेस भी अच्छा लगता है, दिखने का दिखने का मस्त लगता है, तो खेलने में अलग मजा आता है, ठीक है। तो तुम भी डिज़ाइन कर सकते हो मेरे तरीके से। पहली चीज़ आती है वो है फाउंडेशन। तो जब भी तुम अपना एक बेस बनाओ तुम्हें हमेशा उसके नीचे एक फाउंडेशन रखनी है। या तो तुम उसे स्टोन की रख सकते हो या फिर तुम उसे वुड की रख सकते हो, वो तुम पर डिपेंड करता है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे वुड की फाउंडेशन रखी थी, बट मैंने उसे फिर हटा के स्टोन की कर दी because मुझे स्टोन ज़्यादा अच्छा लग रहा है, you know देखने का काफ़ी ज़्यादा सॉलिड लगता है ये एंड सही है। एंड जब भी एक फाउंडेशन करो तो ये चीज़ बात ध्यान रखना कि जो तुम्हारा एरिया है, जैसे कि मान लो मेरा ये एरिया है पूरा, इसमें जो सबसे ज़्यादा हाइट पे है ना, तो मेरा ये वाला सबसे ज़्यादा हाइट पे है। ये देखो जहाँ पे मैं अभी खड़ा हूँ ना, ये सबसे ऊपर वाली हाइट है, because इसमें एकदम प्लेन नहीं होता माइनक्राफ्ट की तरह, ठीक है, थोड़ा ऊपर नीचे होता है। तो जब सबसे ऊपर टॉप पे हो ना, उस पर तुम्हें अपना वो रखना है स्टोन का। जैसे कि मैं यहाँ पे अगर अपना एक सेट करना चाहूँ फाउंडेशन, तो ये ऐसे तुम्हें सेट करना है इस हाइट पे, ठीक है। इस हाइट पे सेट करके फिर बाकी का पूरों को वो करना है, इसे ज्वाइंट करना है, because एक सेट करने के बाद तो तुम इसे एक एक करके ज्वाइंट कर सकते हो, वो तो तुम्हें पता ही होगा, ठीक है। आप साइड में एक स्लोप बना सकते हो तुम, ये मैंने कैसे बनाया ये मैं तुम्हें दिखा देता हूँ। एक बार इसे हटाओ, ठीक है। बी पे जाना है तुम्हें, तुम्हें यूज़ करना है यहाँ पे स्टोन, ये स्लैंट रूफ, इसके साइड में आना है, इधर देखो ये लग गया, इसे लगा दो। ये अच्छा लगता है ताकि तुम सिर्फ डब्लू दबा के चढ़ सकते हो, वरना तुम्हें स्पेस दबाना पड़ेगा तो अच्छा नहीं लगता वो थोड़ा। ये बढ़िया लगता है, एक स्लोप सा बना रखा है तुमने चढ़ने के लिए उतरने के लिए, तुम्हारे पाल से भी इस पर आराम से चढ़ सकते हैं उतर सकते हैं, अटकेंगे नहीं वो। चीज़ आती है वो अपनी स्टोरेज। तो मैंने यहाँ पे स्टोरेज के लिए यूज़ कर रहे हैं बैरल्स। एक ये देख सकते हो अपना ये बुक शेल्फ टाइप का साइज में मैं स्टोर करता हूँ अपनी चीज़ें। इसमें वो चीज़ें स्टोर करता हूँ जो मेरे वेपन्स हैं, ठीक है, कुछ इस टाइप की चीज़ें। ये जैसे बॉस को मार के मिलता है, ये मैंने अपने हिसाब से कर रखा है, अपनी सॉर्टिंग कर रखी है मैंने इस गेम में भी, मेरे को अच्छा लगता है सॉर्ट करना। इसमें मैंने सारी वो चीज़ें रख रखी है जो हमें पाल्स से मिलती हैं, ठीक है, पाल्स के लिए यूज़ कर सकते हैं अपन। इसमें अपने सारे ओर्स, फाइबर वाइबर ये सब, ओके। तो तुम इसे इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। बाकी जो मैंने साइड में बेड लगा रखे हैं, ये देख सकते हो तुम, एकदम लाइन में लगे हुए हैं सारे के सारे, ठीक है, प्रॉपर एकदम अलाइनमेंट इनका सेट है पूरे लाइन में। तो इन्हें अगर तुम्हें एकदम मेरी तरह लाइन में लगाना है तो तुम्हें कुछ नहीं करना है, सिंपली पाल पे जाना है, किधर है अपना, इधर ही रहा, इस पे जाना है, तुम्हें इसे ऐसे प्लेस करना है, ठीक है, बिल्कुल एकदम देख के प्लेस करना है। अगर तुम्हें पहले नीचे फाउंडेशन लगानी पड़ेगी इसे अच्छे से प्लेस करने के लिए, क्योंकि फाउंडेशन में एक लाइन होती है, देख रहे हो पत्थर की लाइन है, तो इससे तुम एडजस्ट कर सकते हो इसे अच्छे से। अब जैसे कि ये यहाँ पे एकदम परफेक्टली एडजस्ट हो चुका है। तो मैं इसे लगाऊंगा, ठीक है, एंड सिर्फ एस दबाऊंगा, पीछे आऊँगा, ठीक है। जैसे मैं पीछे उसे बिल्ड करने दो इन्हें पहले, वो सारे के आके उसे बिल्ड करेंगे, देन ये सारे के सारे पाल्स यहाँ से हट जाएंगे उसे बिल्ड करने के बाद। ओके हटो भाई, ब्रो तू हटेगा, ओके नेवर माइंड। तो तुम्हें सिर्फ एस दबाना है एंड पीछे आना है एंड इधर एक बिल्ड कर देना है। अब जब तुम इसे साइड से अलाइनमेंट चेक करोगे ना तो ये बिल्कुल स्ट्रेट है सामने वाले से, देख सकते हो दोनों एकदम स्ट्रेट लाइन में बिल्ड है, ठीक है। तो तुम ऐसे बना सकते हो, सिर्फ एक बिल्ड कर दो एंड उसके बाद बस चलते रहो। बाकी इधर एक बीच में अपन लगा देंगे ऐसा परफेक्टली एकदम देख के, दोनों से साइड से एडजस्टेड है, बढ़िया। इसे अपन ऐसा करेंगे, ये देखो ये लग गया, दोनों साइड से एकदम एडजस्टेड, बिल्कुल सेम साइड पे। तो ये दिखने का काफ़ी ज़्यादा प्यारा लग रहा है, you know side से एकदम अच्छा होता है तो अलाइनमेंट होता है एकदम सेट, बढ़िया लगता है दिखने का। ऐसे तुम फार्म भी कर सकते हो, मेरे फार्म देख सकते हो तुम, एकदम मैंने अच्छे से बॉक्स टाइप में पूरा यूज़ करके, काफ़ी टाइम लगता है इस चीज़ में, वो बात अलग है, तो मैं अच्छे से अलाइन करना पड़ता है। तो ये कर सकते हो, ये सारे मेरे वीट फार्म है, ये देख सकते हो, ईजी पीजी। अब मैं तुम्हें एक मस्त चीज़ बताता हूँ, अपना पाल बॉक्स को हमेशा सेंटर में रखा करो ताकि तुम बड़ा से बड़ा एरिया कवर कर सको। अगर तुम अपने पाल बॉक्स उधर कॉर्नर में रखोगे ना तो तुम इधर का एरिया छोड़ दोगे, इतना इतना एरिया रह जाता है तुम्हारा, ब्लू ब्लू एरिया में नहीं आता वो, ठीक है। तो पाल बॉक्स को थोड़ा सेंटर में रखने का ट्राई करो। एंड जो तुम्हारी वर्क बेंचेज हैं उसमें अगर तुम्हारा लेवल अच्छा खासा है, मेरा ट्वेंटी टू लेवल है, इतना ज़्यादा खास भी नहीं है, तो मैं अभी high quality work bench use कर रहा हूँ, छोटी वाली यूज़ नहीं कर रहा, बिकॉज वैसे भी उनमें टाइम की भी दिक्कत रहती है एंड ये दिखने की अच्छी लगती है। एंड तुम एक अलग से स्पेयर के लिए ये यूज़ कर सकते हो, स्पेयर वाला वर्क बेंच। ओके, इन्हें मैंने सबको अलाइन करा एकदम दीवार के पीछे चिपका के, देख सकते हो सब एक लाइन में है, जो कि दिखने का काफ़ी अच्छा लग रहा है। तुम ऐसे कर सकते हो। बाकी अगर तुम घर की बात करते हो तो घर में मैंने एक भी ऐसी चीज़ नहीं रखी है जो मतलब मेरे वर्क स्टेशन वाली चीज़ें हैं ना, वो मैंने घर में एक भी नहीं रखी है, बिकॉज अगर तुम उसे घर में रखते हो तो वो अच्छा नहीं लगता है। जब भी तुम ऐसी चीज़ें घर पे रखोगे, तुम कुछ भी चीज़ बिल्ड करोगे, पास तुम्हारी मदद करने आएंगे एंड वो बार बार दरवाज़ा खोलेंगे, दरवाज़ा बंद है तो वो नहीं आ पाएंगे, वो अटक जाएंगे, तो कुछ है दिक्कत, इसलिए मैं ऐसा करता हूँ। एंड घर के अंदर स्टोरेज में कभी भी प्लीज़ बॉक्सेस तो यूज़ मत करना। इसमें काफ़ी स्टोरेज वाली चीज़ें, जैसे कि तुम देख सकते हो यहाँ पे स्टोरेज में antique chest, antique side chest, काफ़ी सारी चीज़ें, इन्हें अनलॉक कर लेना, टेक्नोलॉजी में मिल जाएंगे तुम्हें। एंड घर के अंदर तुम ऐसा एक ये यूज़ कर सकते हो, कैंप फायर टाइप का सा, ये काफ़ी अच्छा लगता है दिखने का। इसे मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। तो दो घर पे टॉर्चेज यूज़ मत करना, घर के अंदर अगर करना है तो ऐसा यूज़ करना। बाकी मैंने ये दोनों एग वाले रखे हुए हैं इधर, एग इंक्यूबेटर, यहाँ पे ये एक लार्ज मेटल टेस्ट है, इसमें तुम काफ़ी अच्छा खासा सामान रख सकते हो। तो इसमें मेरा प्लान है कि मैं एग्स रखूँगा। मेरे पे काफ़ी सारे एग्स थे पहले, बट मैंने उन्हें वो कर लिया, हैच कर लिया सबको, तो अभी थोड़े कम हो गए। बाकी ये चेस्ट ऑलमोस्ट भर जाएगी तुम्हारी, इतने एग्स तो मिल जाते हैं तुम्हें, बहुत एग्स मिलते हैं अगर तुम अच्छा खासा एक्सप्लोर करते हो। ये बीच में एक डाइनिंग सेट है गोल सा, इसे मैंने खुद से एडजस्ट करा है। तुम्हें बीच में सेट चेस्ट लगानी है, ये आई मीन टेबल लगानी है, किधर है टेबल इसमें है, ओके टेबल टेबल टेबल, अच्छा फर्नीचर में है ना टेबल तो, हाँ बीच में टेबल लगाने के बाद चेयर्स को ऐसे रोटेट कर सकते हो तुम आराम से, ठीक है। अब जैसे कि मेरे को यहाँ पे एक चेयर लगानी है तो मैं इसे रोटेट करूँगा प्यार से, इसका सेंटर ढूंढूंगा, ये सेंटर ऑलमोस्ट ये सेंटर है, ठीक है। हल्का से इसे आगे करेंगे जितना आगे कर सकते हैं, रेड आ गया, पीछे करो, लगा दो, और इसे खुद से ही बना लो क्योंकि वो गेट बंद है तो वो पाल्स अंदर नहीं आ पाएंगे, तो कोई मतलब नहीं है उस चीज़ का, ठीक है। अब मैं इसे बना दूंगा वन टू थ्री, ये देखो ये बन के रेडी हो गया, एकदम बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। तो अगर ऐसी परफेक्ट चीज़ें बनाओगे तो अच्छा लगेगा बेस थोड़ा दिखने में। यहाँ पे अपना एक मिरर है प्यारा सा, इधर एक ये, ये सब डेकोरेशन का काम, काम है जो तुम कर सकते हो। एक आइडिया दे रहा हूँ मैं तुम्हें, ठीक है, कैसे डेकोरेट करना है। यहाँ पे मैंने रेड कारपेट यूज़ करा है बिकॉज ये सोफे जो हैं ये हमारे रेड है, तो रेड से रेड मैच हो जाता है। इसके लिए तुम्हें कुछ नहीं करना पड़ता, रेड कारपेट के लिए तुम्हें बस एक वो चाहिए, फायर ऑर्गन चाहिए, जो कि तुम्हें फॉक्सेस को मार के मिल जाएगा इजी पीजी, या फिर तुम कैप्चर भी कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी। मैंने मारा था। यहाँ पे बेड है अपना, मेरे को एक आ, वो लगा, कमी लगी इसमें कि मेरे को कोई नया बेड नहीं मिला। मेरा ट्वेंटी टू लेवल हो गया बट अभी तक कोई अच्छा बेड नहीं मिला। क्या पता आगे लेवल अप हो जब मिल जाए, क्योंकि ये बेड दिखने का भाई काफ़ी ज़्यादा गंदा लगता है। तुम एक बार देख सकते हो इस बेड को भाई कितना गंदा लग रहा है ये। तो मेरे पूरे घर की लुक सिर्फ ये बेड ही ख़राब कर रहा है, इसलिए मैंने उसे बिल्कुल कोने में चिपका के रखा है क्योंकि वो अच्छा बिल्कुल नहीं लग रहा है। उससे ज़्यादा अच्छे ये सोफे लग रहे हैं भाई, कितने प्यारे एंड क्यूट लग रहे हैं ये दिखने के काफ़ी ज़्यादा। तो ऐसे तुम एक लुक दे सकते हो अपने घर को। बाकी जो मैंने ये साइड से करा है ना, ये ऐसे रूफ बनाई है, ऐसा तुम माइनक्राफ्ट में तो तुम कर सकते हो स्टेयर्स लगा के, बट इसमें करने के लिए तुम्हें थोड़ा सा दिक्कत आएगी ये चीज़ करने में। मैं तुम्हें एक बार चल के दिखाता हूँ मैंने इसमें क्या दिमाग लगाया है। तुम्हें इसमें कुछ नहीं करना है, ठीक है। पहले मैं एक बार इसे तोड़ देता हूँ, इसे तोड़ो, इस ऊपर वाली रूफ को तोड़ो एंड ये साइड में जो लगा है ना इसे भी तोड़ देंगे, ठीक है। अब तुम्हें इसे बनाने के लिए पहले जाना है, एक रूफ चूज़ करनी है तुम्हें। एक सेकंड, किधर है रूफ? ओ ये रही, वुडन रूफ चूज़ करनी है। अगर तुम्हें उसके ऊपर लगाना है तो पहले यहाँ पे रूफ लगानी पड़ेगी तुम्हें। ये रूफ लगाई तुमने, ठीक है, इसके ऊपर रूफ आ गई। अब इसके ऊपर चढ़ जाओ रूफ के ऊपर मस्त करके। अब यहाँ पे तुम्हें चूज़ करना है ये वुडन स्लैंट रूफ। ऐसा तुम अपना वो भी कर सकते हो, स्टोन वाला भी चूज़ कर सकते हो, तुम्हारी मर्जी, वो तो तुम पे डिपेंड करता है प्रॉपर। इसे लगाना है नीचे, ठीक है, ऐसा इसके ऊपर आके इसे लगाना एंड अब इसके ऊपर तुम अपना वो ब्लू वाला लगा सकते हो। रोटेट कर दो बस इसे, ये लग गया, ठीक है। अब इसके साइड में अपना वो ट्रायंगल लगा दो, ये देखो ये ट्रायंगल आ गया। अब बी और सी दबा के इसे तोड़ दो, ठीक है। अब अंदर जो तुम्हारी रूफ लगी है, बी और सी दबाओ, इसे भी तोड़ दो, ठीक है। एंड दोबारा बी दबा के एक वुडन वॉल लो एंड बाहर जाके लगा देता हूँ मैं, एंड उसको यहाँ पे आके प्लेस कर दो। ईजी तुम ऐसा कर सकते हो ऐसा डिज़ाइन देने के लिए। बाकी तुम चाहो तो इसे एक और फ्लोर ऊपर बना सकते हो स्टेयर्स का यूज़ करके। बाकी मैंने नहीं बनाया फ्लोर, देखो तो काफ़ी ज़्यादा छोटा लगता है, you know ऐसे खुला खुला सा घर लगता है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा ये देखो इतना ऊपर तक, तो दिखने का काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब अगर तुम एक फ्लोर इसके ऊपर देते हो तो या तो तुम दो हाइट का करना या फिर सिंगल हाइट करोगे तो मेरे हिसाब से इतना अच्छा नहीं लगेगा। तो ट्राई करना दो हाइट करने का इसका, ठीक है। तो कुछ ऐसा लग रहा है अभी मेरा बेस दिखने का। ये मैंने बीच में थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए साइड में दो लुकारियो लगा दिए, जो कि अच्छे हैं। वैसे तुम्हें एक ही लगाना पड़ता है नॉर्मली अगर तुम्हें काम है तो, बट मैंने दो लगाए हैं because वो अच्छे दिख रहे हैं। बीच में पाल बॉक्स, साइड में दो लुकारियो वाली फोटोज़, आई मीन स्टैचू, तो अच्छा लग रहा है दिखने का। तो ये कुछ तरीके हैं जिनसे तुम अपने बेस को अच्छे से डिज़ाइन कर सकते हो, ठीक है, जैसे मैंने करा हुआ है। I know काफ़ी सारे बंदे इस चीज़ पे ध्यान नहीं देते, उनका बेस एकदम मैश्ड अप पड़ा हुआ होता है, उन्हें कुछ भी चीज़ ढूंढनी होती है नहीं मिलती उन्हें। तो इसलिए मैं कहता हूँ स्टोरेज का यूज़ करो भाई। सिंपली जब तुम स्टोरेज यूज़ करते हो ना तो ज़्यादातर बंदे सिर्फ बॉक्सेज यूज़ करते हैं या फिर बैरल्स यूज़ करते हैं। नहीं, सिर्फ बॉक्सेज और बैरल्स यूज़ मत करो, ये भी, ये एंटिक चेस्ट और ये सब चीज़ें भी यूज़ करा करो भाई, ये अच्छी लगती हैं दिखने की। इसमें देखो तुम्हारे पास ये एंटिक बुक शेल्फ है, एंटिक ये है, वॉल शेल्फ है। इसका वॉल शेल्फ का एक अच्छा यूज़ दिखाता हूँ मैं तुम लोगों को। जो मैंने अपना फार्म है स्टोन वाला एंड वुड वाला, इसके बगल में ये लगा रखा है अपना ये बुक शेल्फ। अब इसकी खासियत क्या है कि इसमें सिर्फ दो की स्पेस है, तो मैंने इसमें एक वुड डाल दी अपनी एंड एक अपना स्टोन डाल दिया। अब इससे हुआ ये कि अब जितने भी पाल्स हैं ना ये सारे इसमें वुड एंड अपना ये स्टोन ट्रांसफ़र करते रहेंगे एंड इसमें सिर्फ दो की स्पेस है, इसमें सिर्फ दो ही स्लॉट है, तो इसमें तीसरा कुछ डाल ही नहीं पाएंगे। देख रहे हो, ये काफ़ी ज़्यादा दिमाग वाली बातचीत है, अगर तुम्हें है, है मतलब सॉरी तुम्हें दिमाग तो होगा यार, मजाक कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो ऐसे तुम चीज़ें यूज़ कर सकते हो अपने उसमें। ये थोड़ा सा मतलब क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है, तुम कितना क्रिएटिव हो इन सब चीज़ों में, कितना क्रिएटिव नहीं हो, ठीक है। अब ये मैंने एक बना रखा है, ये मे भी तुम्हें लगा लेना चाहिए अगर तुमने नहीं बनाया तो अपने घर में। इसमें तुम एफ दबा के इनको सुपर हार्ड वर्किंग या फिर हार्ड वर्किंग पे लगा सकते हो। सुपर हार्ड पे तो मत लगाना, पाल्स काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगे तुमसे, तो हार्ड वर्किंग कर सकते हो तुम। अब वो थोड़ा तेज़ तेज़ काम करेंगे और तो क्या, ठीक है। तो ये सब चीज़ें तुम कर सकते हो। बाकी अभी काफ़ी ज़्यादा एरिया बच रहा है मेरे पास, ऐसा नहीं है कि मेरे पास बहुत कम एरिया बचा है कि भाई ना ना जगह नहीं बची। बाकी कि अगर तुम ऐसे सेटल करते हो, एक वो अपना फाउंडेशन बनाते हो अच्छे से, तो तुम्हारे पास काफ़ी ज़्यादा एरिया बचता है जो खाली रहता है। अब देखो मेरे पास, अगर मैं नेटविंग से एक बार ऊपर जाता हूँ, मेरे पास कितना ज़्यादा एरिया जो खाली है अभी, वो तीन बेड तो मैंने अलग से लगाए हैं पाल्स वाले, अगर मैं उन्हें हटा दूँ तो काफ़ी एरिया खाली रहता है। मैं यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें लगा सकता हूँ। अब अगर तुम लेवल थर्टी हो, थर्टी फाइव हो, तो तुम्हें ज़्यादा चीज़ें लगानी पड़ती होंगी, तो तुम इसमें और भी चीज़ें लगा सकते हो भाई, बहुत जगह खाली है अभी तो, ठीक है। तो बस ये एक आइडिया था कि अगर तुम्हें भी अपना बेस अच्छे से डिज़ाइन करना है, प्यारा सा सुंदर सा बेस बनाना है, तो तुम इस टाइप से बना सकते हो। बाकी अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, मेरे को कमेंट्स में बताना अगर मैं इस चीज़ पे और वीडियो बनाऊँ और आपको आइडियाज़ दूँ, कुछ बॉसेस के बारे में भी तुम्हें थोड़ी ट्रिक्स बताऊँ तो, ठीक है। बाकी मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगली वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Bye bye guys.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and.